खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
सनसनी। बिल्डिंग बन गई चिता, नजरों के सामने जिंदा जल गए बच्चे। सूरत में मौत का तांडव, कोचिंग सेंटर का खूनी अग्निकांड, दर्दनाक हादसे की डरावनी कहानी।
दो हज़ार उन्नीस के चुनावी महासंग्राम में भारी विजय के बाद एक खबर से दहल गए हैं पीएम मोदी। खबर एक दर्दनाक हादसे की, सूरत में मौत के तांडव की है। एक कोचिंग सेंटर में हुए उस अग्निकांड की है जिसने छीन ली है कई बच्चों की जिंदगी।
बिल्डिंग बन गई चिता, जान बचाने के लिए चीखते रहे बच्चे। कोई चौथी मंजिल से कूद गया, कोई जान बचाने की बदहवासी में जिंदा जल गया। एक दर्दनाक हादसे की ये खौफनाक तस्वीरें आपको विचलित कर सकती हैं। जिस कोचिंग सेंटर में बच्चे पढ़ने गए थे, वहीं लोगों की नजरों के सामने वो मौत के मुंह में समा गए। दिल दहला देने वाली ये तस्वीरें सूरत की हैं, जहां मौत ने ऐसा तांडव मचाया कि कोहराम मच गया। बेबस लोग देखते रहे, कोई कुछ नहीं कर सका और पल भर में ही आग की लपटों में समा गए कई बच्चे। आखिर ये दर्दनाक हादसा कैसे हुआ? आखिर ये बिल्डिंग आग की लपटों से कैसे घिर गई और कैसे यहां एक कोचिंग सेंटर में पढ़ने वाले कई बच्चे मौत की मौत की लपटों में घिरकर बेमौत मारे गए? पूरी कहानी इतनी दर्दनाक है कि सुनकर किसी का भी कलेजा कांप जाए।
वाकई इससे भयावह और कुछ नहीं हो सकता। जहां मासूम बच्चे पढ़ने गए थे, जहां जिंदगी के सपने बुने जा रहे थे, वहीं आग इस कदर भड़की कि सब कुछ हो गया खाक।
आग की लपटों से घिरी बिल्डिंग, काले काले धुएं का भारी गुबार और उनके बीच जान बचाने की आखिरी कोशिश करते ये बच्चे। किसने सोचा था कि सूरत की इस बिल्डिंग में मौत अचानक यूं दस्तक देगी, आग ऐसी भड़केगी कि किसी को संभलने तक का मौका नहीं देगी। बिल्डिंग में भड़की आग और मौत के डरावने पलों का अंदाजा आप इन तस्वीरों से लगा सकते हैं। देखिए, कोई जान बचाने के लिए बिल्डिंग की छत से लटक रहा है तो कोई आग से बचने की बदहवासी में चौथी मंजिल से ही कूद रहा है। एक, दो, तीन, चार। उफ, कितना खौफनाक मंजर है ये। जान बचाने की बदहवासी में ये बच्चे मौत की ही छलांग लगा रहे हैं। चश्मदीदों के मुताबिक तक्षशिला कॉम्प्लेक्स नाम की इस बिल्डिंग में दूसरी मंजिल पर एक कोचिंग सेंटर है। घटना के वक्त पचास बच्चे वहां पढ़ रहे थे और उसी वक्त अचानक इस बिल्डिंग में आग लग गई। आग इतनी तेजी से भड़की कि बच्चों को भागने तक का मौका नहीं मिला। स्थानीय लोगों का आरोप है कि बिल्डिंग में आग लगते ही फायर ब्रिगेड को सूचना दे दी गई थी, लेकिन दमकल की गाड़ियां लेट पहुंची और तब तक यहां भड़की आग विकराल रूप ले चुकी थी। दूसरी मंजिल पर कोचिंग सेंटर में पढ़ रहे बच्चे जान बचाने के लिए ऊपर की तरफ भागे, लेकिन आग तेजी से फैलते हुए चौथी मंजिल तक पहुंच गई। इन तस्वीरों में आप आग की लपटों से घिरी बिल्डिंग को देख सकते हैं। देखिए, आग कितनी तेजी से आगे बढ़ रही है। काले काले धुएं का गुबार उठ रहा है। पल भर में ही ये आग चौथी मंजिल तक भी पहुंच गई और फिर वहां फंसे बच्चों के बीच हाहाकार मच गया। कोई जान बचाने के लिए बिल्डिंग से लटक गया तो कोई बदहवासी में चौथी मंजिल से ही कूदने लगा।
फायर ब्रिगेड वाले थे वो यहाँ पहुँच तो चुके थे, मगर दिक्कत बात ये थी कि तंत्र के पास और उसके सहूलत के साधन नहीं थे, जो नेट होनी चाहिए वो नहीं थी और चौथी मंजिल तक जो सीढ़ी जाने जानी चाहिए वो नहीं थी। ज़्यादातर हम लोग ये दुर्घटना ऐसी जब बनती है तब हम अब तंत्र के पास अगर साधन होता है तो बचाव हम हम बचाने में हम सक्षमता रख सकते हैं। हम ऊपर गए, हमारी हिम्मत से हम ऊपर पहुंच तो गए, पहुंच चुके थे, लेकिन हमको दुख है कि हम ज़्यादातर बच्चों को हम बचा ना पाए हैं।
बताया जाता है कि ये आग एक ट्रांसफार्मर की वजह से लगी। बिजली का वो ट्रांसफार्मर तक्षशिला बिल्डिंग के पास ही था।
आग की वजह से ट्रांसफार्मर में विस्फोट हो गया और फिर उससे बिखरे तेल और आग ने बिल्डिंग को भी अपनी चपेट में ले लिया। देखते ही देखते ये आग पहली, दूसरी, तीसरी और फिर चौथी मंजिल तक भी पहुंच गई। और फिर यहां एक कोचिंग सेंटर में फैशन डिजाइनिंग की पढ़ाई कर रहे पचास बच्चे फंस गए। इस भीषण अग्निकांड के बाद लोगों की भारी भीड़ सड़कों पर उमड़ गई, लेकिन किसी की भी हिम्मत बच्चों को बचाने की नहीं हुई। लोगों का आरोप है कि फायर ब्रिगेड के कर्मचारी मौके पर न सिर्फ देर से पहुंचे, बल्कि उनके पास आग में फंसे बच्चों को सुरक्षित निकालने के लिए सीढ़ियां तक नहीं थीं। और इसी लापरवाही की कीमत आग में फंसे बच्चों को अपनी जान देकर चुकानी पड़ी।
તપાસનો વિષય છે, તપાસમાં જે નીકળશે એ પ્રકારે કાર્યવાહી કરવામાં આવશે. અધિકારીઓને પહેલા તો અહીંયા જે છે રિલીફ અને રેસ્ક્યુના કામમાં ફાયર બ્રિગેડની મદદ કરવા, ક્રાઉડ કંટ્રોલ કરવા અને ટ્રાફિકનું કામ જે છે ટ્રાફિક ક્લિયર કરાવવા માટે સૂચના આપવામાં આવી હતી. તપાસણી કરવામાં આવશે કે આગ કઈ રીતે લાગી અને એમાં કોઈ કોઈની બેદરકારી છે કે કેમ. આમાં કડકમાં કડક કાર્યવાહી કરવામાં આવશે.
फायर ब्रिगेड के कर्मचारियों की माने तो इस बिल्डिंग में फायर सेफ्टी का कोई इंतजाम नहीं था। यही नहीं, बिल्डिंग की छत पर कई टायर भी रखे हुए थे। सीढ़ियां भी बहुत ही सकरी थीं, जिसकी वजह से यहां भड़की आग के बाद बच्चे भाग नहीं पाए और फिर उसमें से कई की दर्दनाक मौत हो गई।
टेरेस पे जो है बंद किया हुआ है, कंप्रेसर वहीं पर है सभी, और टायर वगैरह भी काफ़ी मिले ऊपर टेरेस पे, और जो भी रमत गमत के साधन थे उसमें टायर में भी आग लग गई थी और स्मोक ज़्यादा जनरेट हो गया टायर की वजह से और कंप्रेसर की वजह से। वो टेरेस को पूरा कवर करके इस तरह की एक्टिविटीज कर रहे हैं, वो एकदम इलीगल है और ये सब उसका जिम्मेदारी उसका भी बनता है कि उसको वापस आए।
अब तक मिली जानकारी के मुताबिक इस खौफनाक हादसे में उन्नीस लोगों की दर्दनाक मौत हो गई है और ये तादाद अभी और भी बढ़ सकती है। इस भीषण अग्निकांड के बाद पीएम मोदी ने भी अपनी संवेदना व्यक्त करते हुए दुख जताया है। सूरत हादसे से मैं बहुत दुखी हूं। पीड़ित परिवारों के प्रति मेरी संवेदनाएं। गुजरात सरकार से हर संभव मदद के लिए कहा है। सूरत में हुए इस भीषण अग्निकांड के बाद मौके पर स्थानीय विधायक के साथ ही आला अफसर भी पहुंच गए हैं। मौत की ये आग अब बुझा दी गई है और अब जानो माल की क्षति के साथ ही बर्बादी का भी मुआयना किया जा रहा है।
जी बिल्कुल, यहाँ पर जो ट्यूशन क्लासेस चलता था उसमें पचास से ज़्यादा छात्र पढ़ाई करते थे, लेकिन अचानक आग लगने के कारण अफरा तफरी का माहौल हुआ था और कुल सत्रह जितने छात्र थे वो मौत को गले लगा चुके हैं। यहाँ पर यहाँ पर दूसरे मंजिले पर ट्यूशन क्लासेस चल रहा था और सत्रह जितने छात्र थे उस आग में जूझ कर मर चुके हैं। इस
पूरे देश को दहला देने वाले इस अग्निकांड के बाद गुजरात के सी एम ने मृतकों के परिवारों को चार चार लाख रुपए की आर्थिक सहायता देने की घोषणा की है।
સુરતમાં ટ્યુશન ક્લાસમાં આગ લાગવાને કારણે દુર્ઘટના સર્જાણી છે. નાના નાના બાળકો આગની ચપેટમાં આવ્યા છે. મૃતક બાળકોના શબને બહાર કાઢવામાં આવી રહ્યા છે. અત્યંત દુઃખદ અને ખરાબ ઘટના છે. રાજ્ય સરકારે દુઃખ અને સંવેદના પ્રગટ કરું છું. રાજ્ય સરકાર સંવેદના સાથે મૃતક બાળકોને, એમના પરિવારને ચાર ચાર લાખ રૂપિયા સહાયતા તાકીદે આપશે. ઘાયલ થયેલા બાળકોની તાત્કાલિક સારવાર થાય એ માટે વ્યવસ્થાઓ પણ ઊભી કરવામાં આવી.
गुजरात के सी एम विजय रूपाणी ने गहरा दुख जताते हुए हादसे की जांच के आदेश दिए हैं। सी एम विजय रूपाणी का कहना है कि जांच के बाद जो भी दोषी पाया जाएगा उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उधर दिल दहला देने वाले इस अग्निकांड में जिन भी लोगों ने अपने बच्चों को खोया है वो मातम में डूबे हैं। जिगर के टुकड़े आग के इन लपटों में खाक हो गए और यह ऐसा दर्द है जो ताउम्र पीड़ित परिवार के लोगों को सालता रहेगा। सनसनी के लिए सूरत से रौनक पटेल की रिपोर्ट।
सूरत में दिल दहला देने वाले अग्निकांड की कहानी के बाद अब दास्तान जम्मू कश्मीर की, जहां सुरक्षा बलों ने आतंक के पोस्टर बॉय कहे जाने वाले खतरनाक आतंकवादी जाकिर मूसा को कर दिया है ढेर।
वो अपनी खूनी साजिशों से जम्मू कश्मीर को दहलाना चाहता था। बेगुनाहों की हत्या से वो लोगों को डराना चाहता था। वो खुद को पूरी दुनिया को दहला देने वाले आतंकी ओसामा बिन लादेन का कमांडर बताता था। वो भारत में इस्लामिक स्टेट की स्थापना करना चाहता था। एक नहीं बल्कि कई बार सुरक्षा बलों पर उसने घात लगाकर हमला भी किया था। लेकिन अब जम्मू कश्मीर का यह खूंखार आतंकवादी मारा गया है। एक खौफनाक एनकाउंटर में सुरक्षा बलों ने इसे ढेर कर दिया है। नाम है जाकिर मूसा। जी हां, आतंक का पोस्टर बॉय कहा जाने वाला खूंखार आतंकी जाकिर मूसा अब इस दुनिया में जिंदा नहीं है। कई घंटे तक चली मुठभेड़ के बाद वो मारा गया है और अब उसकी मौत के बाद आतंकियों के बीच मची है खलबली।
सूत्रों के मुताबिक गुरुवार की दोपहर यह पुख्ता जानकारी मिली थी कि जाकिर मूसा अपने कुछ साथियों के साथ पुलवामा के त्राल में छुपा हुआ है। सेना को जैसे ही ये जानकारी मिली, बयालीसवीं राष्ट्रीय राइफल, जम्मू कश्मीर पुलिस के स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप और केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के जवानों ने पूरे इलाके को घेर लिया। सेना के अधिकारियों ने मूसा के ठिकाने की घेराबंदी के बाद उसे सरेंडर करने के लिए कहा, लेकिन उसने ग्रेनेड से हमला कर दिया और फिर भागने की कोशिश की। जवाबी कार्रवाई में सेना के जवानों ने मूसा को वहीं ढेर कर दिया। ये वही मकान है जिसमें खूंखार आतंकी जाकिर मूसा छुपा हुआ था। सेना के मुताबिक जाकिर मूसा आतंकियों की उस जनरेशन में शामिल था जो पढ़े लिखे और टेक्नोलॉजी से संपन्न हैं। मूसा को कश्मीर घाटी में आतंक का पोस्टर बॉय भी कहा जाता था और सुरक्षा एजेंसियां काफी समय से उसकी तलाश कर रही थीं। बीते दिनों कश्मीर में तमाम आतंकियों के जनाजे में मूसा के समर्थन में नारे लगने की बात भी सामने आई थी और वो घाटी में सुरक्षा बलों पर कई हमलों की वारदात में भी शामिल था। सेना के अधिकारियों के मुताबिक जाकिर मूसा एक प्रतिष्ठित और संपन्न परिवार से ताल्लुक रखता था। इसके पिता एक इंजीनियर हैं। दो हज़ार ग्यारह में स्कूली पढ़ाई पूरी करने के बाद मूसा आगे की पढ़ाई के लिए चंडीगढ़ चला गया। वहां उसने इंजीनियरिंग की पढ़ाई के लिए कॉलेज में दाखिला भी लिया, लेकिन दो साल बाद ही दो हज़ार तेरह में पढ़ाई बीच में ही छोड़कर वापस लौट आया और फिर आतंकियों की जमात में शामिल हो गया। मूसा ने सबसे पहले आतंकी संगठन हिजबुल मुजाहिदीन का दामन थामा था, लेकिन हिजबुल के साथ मतभेद की वजह से वो उससे अलग हो गया। बाद में मूसा अंसार गजावत उल हिंद का चीफ बन गया, जिसे अलकायदा से जुड़ा संगठन माना जाता है। घाटी से बाहर पहचान बनाने के लिए मूसा ने खालिस्तानियों से भी संपर्क किया था। खूंखार आतंकी बुरहान के ढेर होने के बाद जाकिर मूसा सुरक्षा बलों के लिए सिरदर्द बन गया था। मूसा चाहता था कि उसकी पहचान सिर्फ कश्मीर तक ही सीमित न रहे, इसलिए उसने पाकिस्तान में बैठे खालिस्तान फोर्स और बब्बर खालसा के आतंकियों से भी संपर्क बनाया।
मूसा की सक्रियता अमृतसर सहित पंजाब के कुछ अन्य हिस्सों में भी सामने आई थी। वो अलकायदा के साथ ही I S के आतंकियों के संपर्क में भी था। सुरक्षा बलों के मुताबिक घाटी में I S के झंडों के पीछे भी मूसा का ही हाथ था। मूसा का मानना था कि कश्मीर की लड़ाई राजनीतिक न होकर धार्मिक है। उसने सियासी लड़ाई लड़ने वाले अलगाववादी नेताओं के सिर को धड़ से अलग कर देने की धमकी भी दी थी। कई मौकों पर उसने कश्मीर घाटी में इस्लामिक स्टेट के झंडे भी लहराए थे। मूसा भारत में इस्लामिक स्टेट की स्थापना करना चाहता था। I S के आतंकियों की तरह ही भारी खून खराबे से वो लोगों को डराना चाहता था। लेकिन इससे पहले कि मूसा अपने खूनी मकसद में कामयाब हो पाता, बारह लाख के इस इनामी आतंकी को सुरक्षा बलों ने ढेर कर दिया। सनसनी के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
सनसनी में आज बस इतना ही। आप रहिएगा होशियार, सन्नाटे को चीरती सनसनी फिर देगी दस्तक आपकी दहलीज पर।
सनसनी।